हेलो दोस्तों तो एक बहुत important question की inlet wall बढ़ा होता है engine में यह exhaust wall बढ़ा होता है तो यहाँ पे देखेंगो यह है inlet wall और यह है outlet wall तो आप कुछ simple सा समझना है की inlet wall बढ़ा होता है exhaust wall से क्योंकि यहाँ पे जब suction होती है suction के दोरान यहाँ पे low pressure होता है और जादा से जादा air जल्दी से जल्दी इसके अंदर आए इसलिए इस wall को बढ़ा किया जाता है तो जब exhaust stroke होता है तो exhaust stroke के time यहाँ पे high pressure होता है जिससे easy हो जाता है gases को बाहर निकालना तो इस time हमें छोटे wall से भी काम चल सकता है inlet wall बढ़ा और exhaust wall छोटा होता है